जर्मनी के जो डिफेंस मिनिस्टर है बोरिस पिस्टोरियस ये इंडिया विजट पे थे और इनके द्वारा एक मेटिंग कंड़ट करी गई थी हमारे डिफेंस मिनिस्टर के साथ जिसके अंतरगत सब्मरीन के मुद्धे को लेकर चर्चा जो है आगे बड़ी है और कुछ न्यूज एजनसी द्वारा ये कहा जा रहा है कि जर्मनी काफी क्लोज है यूएस 5.2 बिलियन डॉलर की डील के जो कि 6 सब्मरीन को इंडिया में बनाने के लिए प्रजेक्ट 75 आई के अंतरगत तो पास्ट में भी कुछ मीडिया रिपोर्ट साइए और हमने भी रिपोर्ट किया है कि जर्मनी इंडिपेडनेट ऑफर यहां पर दे सकती है अपनी सब्मरीन को लेकर जिसके अंतरगत गौपर्मरीन को चुना जा सकती है तो एक चीज़ यहां पर साफ हो गए कि न्यूस एडलाइन्स है पर वो मिसलीडिंग है तो यहाँ पर हुआ क्या है यह हम डिसकस कर लेते हैं तो प्रजेट 75 आए के अंतरगत दो इंडियन कंपनीज को शॉटलिस्ट किया गया था एक लाटसें टूबरो, दूसरी मसगाउन डॉक लिम्डर्ड यानिकी MDL अब जो फॉरिन कंपनीज थी इनको इनी दोनों इंडियन कंपनीज के साथ मिलकर अपनी सब्मरीन को इंडिया में बनाना था तो यहाँ पर फॉरिन पार्टनर कौन थे रश्या से रूबिन डिजाइन बियरो, स्पेन से नवांतिया ग्रूप, फ्रांस से नेवल ग्रूप, देवो शिपिंग, मरीन इंजिनिरिंग, साथ कोरिया से और जर्मनी से TKMS तो जो रिक्वार्मेंट्स यहाँ पर रखी गई थी, इसको देखते हुए कई कमपनी यहाँ से बैक आउट कर गई थी, जिसमें फ्रेंच नेवल ग्रूप थी, रुश्या की रूबिन डिजाइन बियरो और जर्मनी की TKMS भी शामिल थी Interestingly, France और रुश्या अभी भी ऐसा लगता है कि competition से बाहर है, जिसके विज़े से यहाँ पर जर्मनी को सबसे बड़ा advantage है तो most likely यह competition South Korea की KSS-3 submarine और नवंतिया ग्रूप यानि की S80 Plus class submarine और जर्मनी की Type 212 CD के बीच में है तो अगर आप configuration को देखेंगे तो weapons और armament के मामले में जो South Korean KSS-3 है जिसे दोसान आन चैंगो क्लास submarine भी कहा जाता है यह सबसे आगए आपको दिखाए देगी और इसमें Korean vertical launching system भी देगा है जहांसे यह ballistic missiles भी launch करने में सक्षम है पर इन submarines के साथ परिशानी यहां पर यह है कि यहां पर कई third party system लगे हूँ है जिसमें engine जो है यह German है कई sensors France से आते हैं और Spain से आते हैं इटली से आते हैं तो यह South Korea की completely indigenous submarine नहीं है साथ जो variant इंडिया को offer किया गया है जिसे DSME 3000 कहा जाता है इसमे Korean VLS cells नहीं दियेगा है यानि कि यहां से ballistic missile launch नहीं हो पाएंगी तो यह जो एक बड़ा advantage दिखाई दे रहा है यह इंडिया को offer की गई सब्मरीन में नहीं मिलेगा साथ जो fuel cell based AIP system है यह भी यहाँ पर proven नहीं है वहीं पर अगर में बात करें type 212 CD submarine की तो यहाँ पर जो AIP system है जो कि fuel cell based है यह actually proven भी है और operational भी है साथ इसाथ इन submarines को world की सबसे quietest submarines में से एक भी कहा जाता है तो overall अकर देखा जाए तो यह German submarines जो है अपने competition से काफी ज़ादा आगे है इस पर हमने detail में भी बात करी है link हम pin comment में pin कर देंगे तो इंडिया दोरह जो request for proposal है यह 2021 में issue कर दिया गया था जिसके अंतरगत 5.4 billion dollars इस program के लिए allocate किये जाएंगे और यह strategic partnership model के अंतरगत होगा पर इस RFP को कई बार schedule किया गया पहले 2020 नवंबर में फिर postpone किया गया June 2022 में फिर postpone किया गया December 2022 में और अभी तक इसका status जो है पता नहीं है क्योंकि ultimately दो ही contender बचे थे फ्रांस ने और रुशिया ने 2022 में withdraw कर लिया था तो इस program की जो direction है इसका कोई अता पता नहीं लग पा रहा था तो जर्मनी के वापस आने के बाद यहाँ पर एक twist आया है although directly जर्मनी को यहाँ पर contract नहीं दिया गया है कहा जा रहा है कि जर्मनी अभी भी competition में है पर अब ऐसा लगता है कि यह आपचा रिकता है और यहाँ पर फैसला जल्दी लिया जा सकता है project 75i के अंतरगत क्योंकि जर्मनी तोरा personally यहाँ पर pitch किया जा रहा है इस submarine की sale को तो यहाँ पर project 75i का जल से जल conclude होना बहुत जादा जरूरी है क्योंकि हमारी जो requirement है जो कि 24 submarine की है उससे हम काफी जादा नीचे है और 16 के आसपास submarines को maintain कर रहे है साथी साथ हमें यहाँ पर पुरानी submarines को retire भी करना है तो इन submarines का समय पर आना बहुत ही जादा जरूरी है और ऐसा लगता है कि अब यह competition जल्दी conclude हो जाएगा I hope information यहाँ पर clear रही हो इसी बात पर इस वीडियो को हम खतम करेंगे लाइक करिए subscribe करिए चेहन